आपका चैनल म्यूजिक का संसार यदि आपको वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक शेयर कॉमेंट एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा जीवन परिचे कादिर बख्ष पकाव जी तबले के पंजाब घराने के प्रसिद कलाकार मिया कादिर बख्ष का जन्म विभाजित भारत में सन 1902 के लगभग लाहॉर में हुआ आपके पिता मिया फकीर बख्ष अपने समय के ख्याती प्राप्त पकावज वादत थे कादिर बख्ष ने टबला और पकावज दोनों की शिक्षा अपने पूजे पिता से और उनके देहांत के पस्चात पिता के योगेश शिशे उस्ताद करम इलाही से प्राप्त की उस्ताद कादिर बख्षताल विद्या और लेकारी के काम में दक्ष थे आप सभी कारे बाय हाथ से किया करते थे आपने अपने समय में खूब ख्याती अर्जित की भारत के विभाजन के बाद आपने पाकिस्तान की नाविता स्वीकार कर ली और जीवन परियंत वही रहे ऐसे ही इंडियन क्लासिकल म्यूजिक से संबंदित अनेकों जानकारी पाने के लिए हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें कृपया कमेंट जरूर करें आपके शिश्यों का एक बड़ा समूह था जिन में कुछ मुखिम नाम है रायगड के महाराज चकर धरसिंग जून देव, महाराज ठीकमगड, मध्यपरदेश, और आज के भुजुर्ग और चोटी के कलाकार पदमश्री उस्ताद अलारखा, मुंबाई आपका देहाब सान लाहोर में हुआ अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने साथियों के संग, म्यूजिक का संसार में बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद, शेयर दनॉलिज